अबजक्त है और राइट इसमें वर्व है राइट इसमें वर्व है और वर्व भी कैसी है यह ए ट्रांजिटी वर्व है मोनो ट्रांजिट्व रो इसके बाद में आपे समझा कुझा आ रही बात क्या बताने जा रहा हूं वो यह है कि अगर आपसे प्रशन पुछा जाए अगर आपसे प्रशन पुछा जाए कि I write a letter इसमें a letter कौन सा object है तो बेशक आप कहेंगे यह क्या का जवाब है यानि वाट का यू गोर से देखना I teach you यानि मैं तुम्हें पढ़ाता हूं I subject हो गया teach वर्व हो गई और यू इसमें object हो गया प्रशन यह है कि यू कौन सा object है प्रशन यह है कि यू कौन सा object है डाइरेक्ट है या इंडाइरेक्ट है आप लोगों का यह की जवाब होगा कि यह हूम का जवा है दूसरी बात यह सजीव भी है तो इसका मतलब यह indirect object होगा परन्तु यह उत्तर बिल्कुल गलत है सही उत्तर यह है कि यह direct object है अब आप कहेंगे कि सब थोड़ी देर पहले आप की नहीं समझाया और आप ही मना कर रहे हैं दरसल समझाना में चाहता हूं कि अगर किसी sentence में एक ही object हो तो direct या indirect object बनने का प्रशन ही पेदा नहीं होता अगर किसी sentence में एक ही object हो तो उसके direct या indirect होने का प्रशन ही पेदा नहीं होता निर्विवाद रूप से वो direct object ही होता है चाहे वो सजीव हो या निर्जीव हो यह लिखने लाइक बात है आप इसको एक नीचे अप झाल